Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग हमारे important question की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए physics का चैप्टर नंबर थ्री जो कि है current electricity, इसके important question को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने physics के जो दो चैप्टर्स है, आपकी first unit chapter number one, chapter number two, इसके important question ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी है तो आपको लिंक मिलेगी प्लेलिस्ट के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर के आप चेकआउट ज़रूर करिएगा। इसके साथ साथ हमने chemistry के भी दो चैप्टर डिस्कस कर रखे हैं, आप चाहो तो उन्हें भी देख सकते हैं। इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे current electricity के important question की। सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए और जितने भी आपको मैं important question देता हूँ इनको अच्छे तरीके से नोट डाउन कीजिएगा, because आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग वेटेज की। तो हम जानते हैं कि ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग इसका वेटेज है दो मार्क्स का, इसमें से एक बड़ा क्वेश्चन आने वाला है, प्लस तीन मार्क्स के दो बड़े क्वेश्चन यहाँ से देखने के लिए मिलने वाले हैं। इसके अलावा ऑब्जेक्टिव इसमें से आएंगे जो कि हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी हम बड़े क्वेश्चन पे जाने वाले हैं। तो दो मार्क्स के यहाँ पे एक क्वेश्चन प्लस तीन मार्क्स का दो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाने वाला है। तो उसी के अकॉर्डिंग हम लोग एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं इसी वाली पीडीएफ को, तो इस पीडीएफ को आप हमारे telegram channel से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे telegram channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों को हम डिस्कस करेंगे दो मार्क्स के important question. तो दो नंबर के जो important question है वो कुछ इस प्रकार से। प्लीज़ गाइज इन क्वेश्चन को नोट डाउन कीजिएगा, बहुत ज़्यादा चांस बनते हैं आपके एग्जामिनेशन में आने के। बार बार आप लोगों के बात बोलता हूं मैं, अगर अभी से प्रैक्टिस करोगे तो बहुत ही आप लोगों को आसानी मिलेगी आपके एग्जामिनेशन में। सबसे पहला क्वेश्चन आता है, what is drift velocity, write its value. तो क्या होता है ड्रिफ्ट वेलोसिटी? I hope आप सभी को अगर पता होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आप लोगों को आंसर पता होते तो कमेंट सेक्शन में छोटे छोटे आंसर आप पॉइंट आउट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट को ज़रूर से पिन करूँगा। सेकंड क्वेश्चन आता है, write any two limitations of Ohm's law. Ohm's law के कोई दो लिमिटेशन आप लोगों को लिखने के लिए बोला जा रहा है। तीसरा क्वेश्चन आता है, establish the relationship between current and drift velocity. क्या होती है करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच में रिलेशन, ये आप लोगों को एस्टेब्लिश करके मांगा जा रहा है। आप लोगों को बस उतना ही करना है जितना क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, उससे अलावा आप लोगों को किसी तरह का कोई एक्स्ट्रा वर्क नहीं डालना है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन आता है, write the comparison between resistance and specific resistance of a conductor. क्या होता है कंपैरिजन एक रेजिस्टेंस और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस कंडक्टर के, इसके बारे में आप लोगों से पूछा जा रहा है। पांचवा question, what is electric current, write its unit. तो क्या होता है इलेक्ट्रिक करंट, सिंपल डेफिनेशन और सिंपल आप लोगों को उसकी यूनिट लिख के आना है, ज़्यादा इधर उधर की बातें क्वेश्चन में आप लोगों को नहीं लिखना। छठवां क्वेश्चन आता है, write what is Ohm's law. यहाँ पे बस आप लोगों को स्टेटमेंट पूछा जा रहा है, what is Ohm's law, दो नंबर के लिए पूछा जा रहा है। That doesn't mean कि आप लोगों को पूरा डेरिवेशन लिख के आना है, बस आप लोगों को लिख के आना है लॉ है, ओम्स लॉ क्या होता है, बस उसका स्टेटमेंट, that's it. आप लोगों को नंबर दे दिए जाएंगे। आप लोगों को कितना लिखना है ये डिपेंड करता है मार्क्स पे। अगर ओम्स लॉ आप लोगों को तीन या चार नंबर के लिए पूछा जाता तो मे बी आप लोगों को मैं बोलूँ कि आप इसमें ज़्यादा डिस्क्राइब कीजिए, बट यहाँ पे ओनली ओम्स लॉ पूछा जा रहा है, वो भी दो नंबर के लिए, तो आप लोगों को ओनली स्टेटमेंट एंड जो लॉ की इक्वेशन आती है वो लिख करके आ जाना है, बस इतना ही करना है आप लोगों को।
तीसरा हम बढ़ते हैं तीन नंबर के क्वेश्चन की तरफ। अभी हमने जो डिस्कस किए वो दो नंबर के लायक जो क्वेश्चन मुझे लगते थे आप लोगों को बताया मैंने। अब बढ़ते हैं तीन नंबर के क्वेश्चन पे। तीन नंबर के लिए सबसे पहला क्वेश्चन आता है, explain the principle of Wheatstone bridge and derive the necessary condition for balanced Wheatstone bridge. तो क्या होता है व्हीटस्टोन ब्रिज, आप लोगों को पता हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए, और क-, व्हीटस्टोन ब्रिज के अंदर कितने रेजिस्टेंस होते हैं ये मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ। अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। पहला क्वेश्चन आप लोगों को I hope समझ गया होगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, three resistance in R one, R two and R three are connected in parallel, draw label diagram and obtain expression for its equivalent resistance. तो आप लोगों को तीन रजिस्टर दे दिए गए हैं, R one, R two and R three, इनको कनेक्ट कर दिया है पैरेलल में। आप लोगों को बोला जा रहा है कि इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल के दीजिए। ये क्वेश्चन बहुत बार क्वेश्चन में, क्वेश्चन पेपर्स में आए हैं। अगर आपके पास पिछले साल के पेपर होंगे तो चेकआउट कर सकते हैं, या फिर अगर आप किसी कोचिंग जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, तो मैं आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन दे रहा हूँ अपने टीचर से एक बार आप बोलिएगा कि सर मैम आप हमें बताइए क्या ये क्वेश्चन सही में इंपॉर्टेंट है। एंड I guarantee guys कि आप लोगों को आपके टीचर्स पॉजिटिव फीडबैक ही देंगे। आपका टीचर कभी ये नहीं बोलेगा कि ये क्वेश्चन को मत पढ़ो, इसमें कोई क्वेश्चन काम के नहीं है। हंड्रेड एंड वन परसेंट आप लोगों को वो यही बोलेंगे कि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप लोगों को झूठ लगता है तो कभी अपने टीचर से एक बार पूछ के देखिएगा कि सर मैम हमको ये क्वेश्चंस मिले हैं कहीं से, क्या हमें इन्हें प्रैक्टिस करना चाहिए, एंड क्या होता है आप लोगों के टीचर का रिप्लाई, प्लीज़ मुझे बताइएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, three resistance, uh, resistors R one, R two, R three are connected in series, draw label diagram and obtain the expression for it equivalence resistance. पहले हमने इनको पैरेलल में कनेक्ट किया था, अब इनको हमने सीरीज में कनेक्ट किया है। आप लोगों को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, फाइनल जो इक्वेशन आती है वो आप लोगों को पूछी जाएगी। हो सकता है यहाँ पे R one, R two, R three की जगह रजिस्टर्स की वैल्यू भी दी जाए, तो आप लोगों को उसको सॉल्व करके बताना आना चाहिए। चौथा क्वेश्चन आता है, establish the relation between electromotive force, terminal voltage and internal resistance. तो आप लोगों को इनके बीच में रिलेशनशिप स्टैब्लिश करके पूछा जा रहा है। अगर आया तो तीन नंबर के लिए बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, बहुत बार पूछा भी गया mp board examinations में। उसके अलावा चौथा पांचवा क्वेश्चन आता है, write the difference between electromotive force and potential difference. तो क्या होता है डिफरेंस एक इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स और पोटेंशियल डिफरेंस में, ये आप लोगों को पूछा जा रहा है। अगर क्वेश्चन आता है तो आप लोगों को दो पार्टीशन बना के, दो आप लोगों को बॉक्स बना के बराबर से डिफरेंस लिखना आना चाहिए। छठवें में आता है न्यूमेरिकल्स। तो देखो न्यूमेरिकल्स ऐसी चीज़ है जो इस चैप्टर से पूछा जाता है। अब Physics है तो न्यूमेरिकल तो होंगे ही, mp board में वैसे तो ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं आते, बट कुछ कुछ चैप्टर है जहाँ से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, और जिन जिन से पूछे जाने वाले हैं मैं आपको वीडियो के एंड में बताता भी हूँ कि इनसे आपको न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे। न्यूमेरिकल नंबर का खेला होता है, इसमें आप लोगों को कोई इंपॉर्टेंट नहीं बता सकता कि ये वाला न्यूमेरिकल पढ़ ले, ये पेपर में आता है, या ये वाला पढ़ ले, वो तो एक नंबर है। मैं आपको टू की जगह फाइव भी लिख के दे सकता हूँ, फाइव की जगह टेन भी लिख सकता हूँ। न्यूमेरिकल कोई मैथ्स वाला बच्चा होगा तो समझ सकता होगा कि यार न्यूमेरिकल तो न्यूमेरिकल होता है। अब मैथ्स में मैं आपको फार्मूला इंपॉर्टेंट बता सकता हूँ, पर ये नहीं बता सकता कि वो थ्री प्लस थ्री ही पूछेगा। वो तो आपको बोल रहा है कि मैं एडिशन पूछने वाला हूँ, एडिशन में वो नाइन प्लस नाइन पूछे, नाइनटीन प्लस नाइनटीन पूछे, हंड्रेड प्लस हंड्रेड पूछे, बट आप लोगों को ये बताया जा सकता है कि एडिशन इंपॉर्टेंट है, एडिशन आपको पढ़ना है, सब्ट्रैक्शन इंपॉर्टेंट है, मल्टीप्लिकेशन इंपॉर्टेंट है, ऐसे आपको टॉपिक दिया जा सकता है, बट आप लोगों को एक स्पेसिफिक नहीं दिया जा सकता। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। उसी तरह इस वाले चैप्टर से जिन टॉपिक से आप लोगों को न्यूमेरिकल पूछे जाने के चांस है वो है रेजिस्टेंस। जैसे आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 2 और 3 में बताया कि रजिस्टर्स को ये कनेक्ट कर देते हैं सीरीज पैरेलल में, या फिर प-, कुछ कॉम्बिनेशन को पैरेलल में डाला फिर सामने जाकर उसको सीरीज में कर, कर दिया, एंड आप लोगों को रजिस्टर्स की वैल्यू दे रखी है, फिर आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा जाता है। आप लोगों को एनसीईआरटी में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस देखने के लिए मिल जाएंगे। तो रेजिस्टेंस और दूसरा व्हीटस्टोन ब्रिज, इस पे आप लोगों को न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करके जाना है। मोस्ट प्रोबेबली अगर न्यूमेरिकल पूछा जाता है तो इन्हीं दो टॉपिक से पूछा जाता है। ये है आप लोगों के Current Electricity के important question. आई होप आप सभी को important question पसंद आए होंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड हम बहुत ही जल्दी नेक्स्ट चैप्टर भी लेकर के आने वाला हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा। Thank you for watching this video. मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।